चलिए तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Class 10th का विषय हमारा हिंदी होगा, ठीक है, जो कि 81 है कार्यपत्रक और ये फर्स्ट ऑफ फरवरी 2022 के लिए होगा। तो देखिए, इससे पहले कार्यपत्रक में हम सब ने फादर कामिल बुल्खे की जो एजुकेशन है, उनका जो लिटरेचर है, साहित्य है, उनके यात्रा के बारे में पढ़ा था। आज हम इसमें पढ़ेंगे उनकी जीवन की यात्रा के बारे में कि उन्होंने कैसे यात्रा की अपने जीवन में, ठीक है। वह सन्यासी रूप जीवन जीते हुए भी जीवन के अंतिम पड़ाव में आ गए, यानी सन्यासी रूप थे जी रहे थे, यानी जो है ना फादर कामिल बुल्खे अफगानिस्तान के थे, ठीक है, बेल्जियम के, बेल्जियम के। और जब वो इंडिया आए थे तो उनको इंडिया से काफ़ी प्रेम हो गया, लगाव हो गया और इंडिया में रहते थे। और वो तरह तरह के जो है ना अपने आप को जो है ना क्या कहते हैं, हिंदी को काफ़ी महत्व दिए तरह तरह के रूप में। और वो चाहते थे जो हिंदी में जो है ना हिंदी भारत के लिए राष्ट्रभाषा बन जाए, ठीक है। अब ये राष्ट्रभाषा बन जाए तो इसके लिए कैसे कह सकते हैं, ठीक है। तो इसी क्रम में आगे हम पढ़ेंगे जो आज वह नहीं है जो दिल्ली में बीमार रहे और पता नहीं चला, वाह खोल कर इस बार उन्होंने गले नहीं लगाया। जब देखा तब वे बेबाहें दोनों हाथों की सूजी उंगलियों को उलझाए ताबूत में जिस्म पर पड़ी थी जो शांति बरसाती थी। वह चेहरे पर थिर कब्रगाह में उनका ताबूत एक नीली गाड़ी में से उतरा गया था। कुछ पादरी रघुवंश की बेटा और उनके परिजन राजेश्वर सिंह उसे उतार रहे थे और फिर उसे उठाकर एक लंबी संकरी उदार पेड़ों की घनी छां वाली सड़क से कब्रगाह के आखिरी छोर तक ले जाए। अर्थात कहने का मतलब है ये फादर कामिल बुल्खे जो है ना पूरा जीवन जीने के पश्चात अंतिम पड़ाव में आ गए और अंतिम पड़ाव जो है ना जो हर व्यक्ति का होता है, जो अब जो है ना खुदा के प्यारे हो गए। और खुद उस सब यात्रा में बहुत सारी कामें होती है जो हम सब व्यक्ति, इंसान मरणशील है और हर एक व्यक्ति मरेगा एक दिन, ठीक है। तो इसी तरह कह सकते हैं जो 18 अगस्त उन्नीस सौ बेरासी की सुबह 10 बजे का समय था, दिल्ली के कमिश्नर गेट से निकलकर वो कब्रा में उनका ताबूत एक गीली नीली गाड़ी में उतारा गया, ठीक है। और पादरी रघुवंश जी का बेटा और उनके परिजन राजेश्वर सिंह उसे उतार रहे थे। फिर उसे उठाकर एक लंबी संकरी उदार पेड़ों की घनी छांव वाली सड़क से कब्रगाह के आखिरी छोर तक ले गए, जहां धरती की गोद में सुलाने के लिए कब्र आहाक मुंह खोले लेटी थी। अर्थात फादर कामिल बुल्खे, अब उनकी दाह संस्कार की बात हो रही है, अंतिम यात्रा है, जो एक बेल्जियम के होते हुए इंडिया में रहकर उन्होंने अपना योगदान दिया और कहा हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा होनी चाहिए। हिंदी अगर हमारी राष्ट्रभाषा होगी तो जैसे दू-, दूसरे देश आगे बढ़ा है ना साइंस में, टेक्नोलॉजी में, उसी तरह हमारा इंडिया भी बढ़ेगा, ठीक है। अब ऊपर करील की घड़ी छाँव थी और चारों ओर कब्रें और तेज धूप थी। कब्र जानते हैं जिसमें सबको दफनाया जाता है, रखा जाता है। धूप के वृत्त थे जैनेन्द्र कुमार, विजेंद्र स्नातक, अजीत कुमार, डॉक्टर निर्मला जैन और मसीही समुदाय के लोग, पादरीगण। उनके बीच में गैरिक बसन पहले इलाहाबाद के प्रसिद्ध विज्ञान शिक्षक डॉक्टर सत्यप्रकाश और डॉक्टर रघुवंश भी जी, जो अकेले उस संकरी सड़क की ठंडी उदासी में बहुत पहले से खामोश दुख की गिनी पर अपरिचित आहटों से दबे हुए थे। अर्थात कहने का मतलब है जहाँ इन्हें दफनाया गया था, सत्यप्रकाश जी को और डॉक्टर रघुवंश को भी वहीं दफनाया गया था। सिमट आए थे कब्र के चारों ओर। फादर देह पहले कब्र के ऊपर लिटाई गई, जिस तरह से पहले कब्र के ऊपर लिटाई गई और मसीही विधि से, यानी कि वो ईसाई में जिस तरह से दफनाया जाता है सबको उस तरह से किया गया और अंतिम संस्कार शुरू हुआ। और रांची के फादर पास्कल तोयाना, रांची के कहाँ, रांची कहाँ है आप सभी जानते हैं, झारखंड में है। तो फादर का, का जो पास्कल तोयाना के द्वारा उन्होंने हिंदी में मसीही विधि से प्रार्थना की। फिर सेंट जेवियर से के रेक्टर फादर पास्कल ने उनके जीवन और कर्म पर श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए कहा, फादर बुल्खे धरती में जा रहे हैं, अर्थात फादर बुल्खे अब सदा के लिए हम सबसे दूर जा रहे हैं, ठीक है। और इस धरती से ऐसे रत्न और पैदा हो, इस धरती से ऐसे और भी अच्छे लोग पैदा हो, इस तरीके से जिस तरह से फादर कामिल बुल्खे हमारे देश से काफ़ी प्यार करते थे। डॉक्टर सत्यप्रकाश ने भी अपने श्रद्धांजलि में उनके अनुकरणीय जीवन को नमन किया और फिर देह कब्र में उतार दी गई और फिर भी वो चले बसे। अब आगे कहते हैं जो लेखक जो है ना, इनका सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी है, वो बताते हैं, मैं नहीं जानता इस सन्यासी ने कभी सोचा था कि यह या नहीं कि उसकी मृत्यु पर कोई रोएगा, लेकिन उस क्षण रोने वालों की कमी नहीं थी। नम आँखों का गिरना स्याही फैलाना है, अर्थात इतने लोग रो रहे थे उनके जाने पर। हर एक व्यक्ति के जीवन काल में यह परिस्थिति आती है। इस तरह हमारे बीच से वह चला गया जो हमसे में, हम में से सबसे अधिक छायादार फल फूल गंध से भरा हुआ है और सबसे अलग सबका होकर उस सबके ऊंचाई पर मानवीय करुणा की दिव्य चमक में लहलहाता खड़ा था। अर्थात ये लेखक कह रहे हैं, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना अपनी जो है ना, मतलब अपने उस अंदाज में कह रहे हैं, ठीक है, जिस अंदाज में एक व्यक्ति की मृत्यु होती है और उसके पश्चात उनका अंतिम संस्कार होता है, और वो भी अंतिम संस्कार जो है ना क्रिश्चियनिटी के तरीके से होता है, जिसकी स्मृति हम सबके मन में जो उनके निकट थे किसी यज्ञ की पवित्र आग की आँच की तरह आजीवन बनी रहेगी। मैं उस पवित्र ज्योति की यात्रा में श्रद्धांत हूँ। अर्थात ये भी श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं। आप सभी इन्हें जो है ना श्रद्धांजलि जरूर दीजिए, क्योंकि ये महान जो है ना लेखक थे, ठीक है। इन्हें सर्वेश्वर दयाल सक्सेना ने लिखे हैं। तो प्यारे बच्चों, इसको आपको अच्छे से समझना, इसमें जो कुछ प्रश्न हैं आई होप कि आप सबको आता ही होगा। तो चलिए इस सभी प्रश्न को एक एक करके हम सॉल्व करते हैं। तो प्यारे बच्चों, गद्यांश में पूछे गए प्रश्नों को उत्तर देना है और साथ साथ में यहाँ आपकी जो गतिविधि है, कुछ डिफिकल्ट वर्ड है इसमें देखिए, ये गतिविधि है, इन गतिविधि को भी हमें आंसर देने हैं और फिर ये एक लेख, एक पत्र लिख करके आपको बताना है। तो चलिए आंसर देखते हैं। चलिए तो इसके प्रश्न उत्तर को देख लेते हैं। फादर कामिल बुल्के की कब हुई और उनकी अंतिम संस्कार किस विधि से पादरी द्वारा किया गया? यानी फादर कामिल बुल्के की जो मृत्यु जो है ना डियर स्टूडेंट, बुल्के की मृत्यु यहाँ पे लिख जरूर दीजिएगा, ठीक है, मृत्यु कब हुई, ठीक है। तो फादर कामिल बुल्के की मृत्यु 18 अगस्त उन्नीस सौ बेरासी को हुआ। उनका अंतिम संस्कार मसीही विधि से रांची के फादर पास्कल तोयना द्वारा किया गया था। कहाँ हुआ था? रांची में उनकी मृत्यु हुई थी। कब हुआ था? 18 अगस्त 1982 को हुआ था। और किस विधि से हुआ गया? मसीही विधि से हो गया। फादर कामिल बुल्के के अंतिम संस्कार में कौन-कौन प्रमुख शामिल थे? यानी फादर कामिल बुल्के जो मरे थे ना, उनमें कौन-कौन लोग शामिल थे, कौन-कौन थे? तो उसमें थे फादर कामिल बुल्के के अंतिम संस्कार में जैनेन्द्र कुमार थे, ब्रिजेंद्र स्नातक थे, बहुत बहुत बड़े, अजीत कुमार, डॉक्टर निर्मला जैन, डॉक्टर सत्य प्रकाश और डॉक्टर रघुवंश, ये महान लेखक सब, ये सारे उनके जो है ना मतलब सब थे यहाँ पे, ठीक है, उनके जो दाह संस्कार में। फादर बुल्के की किन विधि, किन किन गुणों में उनकी प्रभाविता किया गया है और किसे आप अपने जीवन में अपनाना चाहेंगे? तो फादर बुल्के सरलता थे, सरल उसकी जीवन थी, सादगी भरी थी, करुणा भरी थी, प्रेम सकारात्मक की प्रतिमा थी और मैं अपने जीवन में इन सभी गुणों को अपनाना चाहूँगा, ठीक है। अब आगे लिखते हैं लेखक, जो लेखक ने मानवीय करुणा की दिव्य चमक किसे और क्यों कहा है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। ये क्वेश्चन, लेखक ने मानवीय करुणा की दिव्य चमक किसे कहा है? तो लेखक ने फादर कामिल बुल्के को मानवीय करुणा की दिव्य चमक कहा है। फादर कामिल बुल्के को याद रखिएगा, क्योंकि वे नेक दिल के इंसान थे, उनके अंदर छल कपट और भेदभाव, ऊंच नीच, गरीब ये कुछ नहीं देखते थे। ये सच्चे दिल के इंसान थे, ठीक है, जिनकी रगों में दूसरों के लिए क्या था, हमेशा प्यार था, ममता था, अपनेपन का भाव था। इसलिए करके कहते हैं जो लेखक मानवीय करुणा के दिव्य चमक बताते हैं। अब आगे का प्रश्न है, जो नम आँखों को गिनना स्याही जैसे फैलता, स्याही फैलाना है, इसका मतलब क्या होता है? तो प्रस्तुत आशय में बताया गया जो फादर बुल्के की मृत्यु पर वहां उपस्थित सभी लोग नम आंखों वाले व्यक्ति के नमों का उल्लेख करना सिर्फ स्याही को बर्बाद करना है। कहने का आशय है कि आंसू बहाने वाले की संख्या इतनी अधिक थी कि उसे गिनना संभव नहीं था। अर्थात फादर कामिल बुल्के सभी के बीच बहुत सारी प्रसिद्धि पाई थी।
उन्होंने काफ़ी उनका जो है ना बोलबाला था। लास्ट प्रश्न है, इससे पहले अगर आपको लगता है ये हेल्पफुल है तो आप ये काम ज़रूर कर दीजिए, ठीक है, ताकि आपको जो है ना लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे। अब देखिए इसके बाद यहाँ लास्ट का क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन हम देख लेते हैं। देखिए गतिविधि कार्यपत्रक से कठिन शब्दों को छांटकर अर्थ स्पष्ट कीजिए। अनुकरणीय यानी जो अपनाने योग्य है, जिसको आप अपना सकते हो, आजीवन पूरे जीवन भर, और करुणा मतलब दया होता है, ठीक है। तो चलिए डियर स्टूडेंट, एक गतिविधि और है, इस गतिविधि को आप खुद से कर करके बताइए। आप सभी में से जो है ना फादर बुल्खे पाठ से हिंदी भाषा के प्रति प्रेम की छवि आपके हृदय में स्थापित हुई है, उसका संक्षिप्त वर्णन करते हुए अपने मित्र के पास, अपने शहर में पढ़ रहे हैं, अपने मित्र के पास एक पत्र लिखना, तो लिख करके आप बताइए, ठीक है। तो bye bye, take care, have a nice day.